Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको शीतला अष्टमी की व्रत कथा सुनाने जा रही हूँ। प्राचीन काल में एक राजा था, उसके इकलौता बेटा था, उसको शीतला निकल आई। उसी के राज्य में एक काची पुत्र भी था, जिसे भी शीतला निकली हुई थी। काची बहुत निर्धन था, किंतु भगवती का परम उपासक था। वह धार्मिक दृष्टि से आवश्यक समझी जाने वाले सभी नियमों का पालन करता था। घर में साफ सफाई का ध्यान रखता था, नियम से भगवती की पूजा करता था, नमक नहीं खाता था, दाल सब्जी में छोका नहीं लगाता था, न ही कोई वस्तु भुनी हुई तली हुई खाता था। काची खुद भी तली भुनी चीज़ें नहीं खाता था और अपने बेटे को जिसको शीतला निकली हुई थी उसे भी खाने को नहीं देता था। ऐसा करने से उसका पुत्र जल्दी ही ठीक हो गया। दूसरी तरफ जब राजा के पुत्र को शीतला का प्रकोप हुआ, तब से उसने भगवती के मंडप में शतचंडी का पाठ प्रारंभ करवाया हुआ था। प्राय नित्य हवन एवं बलिदान होते थे। राजपुरोहित भी सदा भगवती के पूजन में निमग्न रहते थे। राजमहल में नित्य कढ़ाई चढ़ती थी, विविध प्रकार के स्वादिष्ट व्यंजन बनते थे, मांस मदिरा का सेवन होता था। राजकुमार का मन व्यंजनों के गंध से मचल उठता था। वह भोजन के लिए जिद करता। एक तो राजपुत्र और दूसरा इकलौता, इस कारण उसकी जिद पूरी कर दी जाती। इससे शीतला का कोप घटने की बजाय बढ़ने लगा। शीतला के साथ साथ उसके बड़े बड़े फोड़े भी निकलने लगे, जिनमें खुजली व जलन होने लगी। शीतला की शांति के निमित्त राजा जितने भी उपाय करता, शीतला का प्रकोप उतना ही बढ़ता जाता। इसके कारण यह था कि अज्ञानतावश राजा के यहाँ सभी कार्य उल्टे हो रहे थे। पुत्र की हालत देखकर राजा और भी ज़्यादा परेशान हो गए। उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि इतना सब होने के बाद भी शीतला का प्रकोप शांत क्यों नहीं हो रहा है। एक दिन राजा के गुप्तचरों ने काची के पुत्र को भी शीतला निकली ही यह बात बताई कि वह तो बिल्कुल ठीक हो गया है। यह जानकर राजा सोच में पड़ गया कि मैं शीतला की इतनी सेवा कर रहा हूँ, पूजा अनुष्ठान में मैंने कोई कमी नहीं रखी, पर मेरा पुत्र अधिक रोगी होता जा रहा है, जबकि काची का पुत्र बिना सेवा पूजा के ही ठीक हो गया। यह सोचते हुए वह निद्रालीन हो गया। स्वप्न में श्वेत वस्त्र धारणी भगवती ने दर्शन देकर कहा कि हे राजन, मैं तो तेरी सेवा पूजा से प्रसन्न हूँ, इस कारण तेरा पुत्र आज भी जीवित है। इसके ठीक न होने का कारण यह है कि तूने शीतला के समय पालन करने योग्य नियमों का उल्लंघन किया है।
तुझे ऐसी हालत में नमक का प्रयोग बंद करना चाहिए। नमक से रोगी के फोड़ों में खुजली और जलन होती है। घर की दाल सब्जियों में छोका नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि उसकी गंध से रोगी का मन उन वस्तुओं को खाने के लिए ललचाता है। रोगी के पास किसी का भी आना जाना मना है, क्योंकि यह रोग अन्य को भी होने का डर रहता है। तू इन सभी नियमों का पालन कर, तेरा पुत्र जल्दी ही ठीक हो जाएगा। यह कहकर भगवती लोप हो गई। निद्रा से जागकर राजा ने इन सब बातों का मनन किया और देवी की आज्ञा अनुसार सभी कार्यों की व्यवस्था कर दी। इससे राजकुमार के सेहत में जल्दी ही सुधार होने लगा और कुछ ही दिनों में वह ठीक हो गया। इस व्रत को करने से व्रती के कुल में दाह, ज्वर, पीत ज्वर, विस्फोटक, दुर्गंध युक्त फोड़े, समस्त नेत्र रोग, शीतला की फुंसियों के चिन्ह तथा शीतला जनित सर्व रोग दूर हो जाते हैं एवं शीतला माता सदैव प्रसन्न रहती है। तो आज मैंने आपको शीतला अष्टमी की व्रत कथा सुनाई। अगर आपको ये पसंद आती है तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह, धन्यवाद।